गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज हम बात करेंगे विटामिन एंड सप्लीमेंट के बारे में कि आपका नॉलेज कितना सही है। आप अपने विटामिन एंड सप्लीमेंट के नॉलेज को एक बार ध्यान से देखिए। नाउ अगर हम ध्यान से देखें जितनी भी बेरीज हैं उनमें एंटीऑक्सीडेंट जो प्रॉपर्टी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट किसमें होते हैं? रेस्पबेरी में होते हैं, स्ट्रॉबेरी में होते हैं, ब्लूबेरी में होते हैं या गूसबेरी होते हैं जिसे आप आंवला के नाम से जानते हैं। तो कौन सी बेरी ऐसी है जिसमें कि एंटीऑक्सीडेंट सबसे ज्यादा मात्रा में है? The correct answer, answer is blueberry. जो ब्लूबेरी है ये स्वाद में बहुत आई मीन अच्छी होती है, डिलीशियस होती है, लेकिन एंटीऑक्सीडेंट इसमें भरे हुए होते हैं। अगर हम बाकी 40 जो है ना फ्रूट्स एंड वेजिटेबल से कंपेयर करें तो जो ब्लूबेरीज हैं वो नंबर 1 पर आती हैं as far as antioxidant activity is concern. जो ब्लूबेरीज होती हैं उसमें एंथोसाइनिन नाम का एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये जो एंटीऑक्सीडेंट है ये वास्तव में मेजर जो हेल्थ बेनिफिट है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जो ब्लूबेरी है इसको एंटीऑक्सीडेंट का पावर हॉर्स माना जाता है। Now look at the, uh, our body. हमारी बॉडी को कितने इसेंशियल विटामिन चाहिए? क्या 2 चाहिए, क्या 13 चाहिए, 21 चाहिए या 40 चाहिए? कितने इसेंशियल विटामिन चाहिए बॉडी को, इसको जरा ध्यान से देखिए। हमारी बॉडी को जो इसेंशियल विटामिन चाहिए वो चाहिए 13। 13 इसेंशियल विटामिन हमारी बॉडी को चाहिए। ये जो इसेंशियल आई मीन विटामिन हैं जो चाहिए वो है vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E and vitamin K. ये तो 5 हुए। इसके अलावा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। तो इनको मिला के टोटल 13 इसेंशियल विटामिन हैं जो हमारी बॉडी को चाहिए। एंड साइंटिफिकली अगर हम देखें तो डोमिनेंटली हमारी जो डाइट होती है उसमें ये पूरे के पूरे जो विटामिन हैं हमको एडिक्वेटली मिल सकते हैं अगर हम वेल बैलेंस्ड डाइट को रोजमर्रे में अपनी लाइफ में शामिल करें तो। नाउ हमारी जो बॉडी है उसमें ऐसा कौन सा मिनरल है जो सबसे ज्यादा एबंडेंट है? ये कैल्शियम है जो एबंडेंट है, ये जिंक है जो एबंडेंट है, ये कॉपर है जो बिल्कुल भरा हुआ है, या क्रोमियम है जो हर सेल में मौजूद है। वास्तव में ये कैल्शियम है। जो कैल्शियम है is the most abundant mineral जो हमारी बॉडी में होता है। ये हड्डियों में होता है, दांत में होता है, एक हार्ट की ठीक फंक्शनिंग के लिए, नर्व्स के ठीक फंक्शनिंग के लिए, इन सब के लिए कैल्शियम की जरूरी है। तो इसलिए कैल्शियम का जो इंटेक है वो आपकी बॉडी में एडिक्वेट होना चाहिए, वो जो इंटेक है वो ठीक होना चाहिए बॉडी की फंक्शनिंग को ठीक करने के लिए। नाउ अगर हम देखें जो वेजिटेबल हम यूज करते हैं उसमें से बहुत सारे वेजिटेबल्स यूज करते हैं जो लिली फैमिली से आते हैं। जो लिली फैमिली से आते हैं उनमें से एक वेजिटेबल हम यूज करते हैं जो हार्ट की हेल्थ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। ये कौन सा है? ये डेंडेलियन है, गार्लिक है, सनफ्लावर ऑयल है, या ये लिली फैमिली में सभी कुछ आते हैं? ऐसा नहीं है। जो लिली फैमिली से हम सबसे ज्यादा heart healthy smart food use करते हैं, दैट इज गार्लिक। जो गार्लिक है वो वास्तव में एडिबल बल्ब होता है जो इस फैमिली का है, जो जमीन के नीचे से निकलता है। जो गार्लिक है एज मेडिसिन यूज किया जाता है, गार्लिक है एज स्पाइसेस यूज किया जाता है फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, हजारों साल से इस्तेमाल किया जा सक-, जाता है। जो गार्लिक है वास्तव में एक डाइटरी सप्लीमेंट की तरह यूज किया जाता है। ये हमारा जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल है उसको नीचे करता है, हार्ट की जो हेल्थ है उसको ऑप्टिमाइज करता है, आपके बीपी को कंट्रोल करने की ताकत रखता है। तो जहां तक बहुत सारे कैंसर्स हैं उनको प्रिवेंट करने में, particularly cancer of the stomach and cancer of the colon, इनको कंट्रोल करने के लिए या प्रिवेंट करने के लिए गार्लिक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो अगर हम देखें तो जो लिली फैमिली है उसका जो एक बल्ब है वो बेसिकली गार्लिक है, जो हार्ट की हेल्थ के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है। नाउ आप गाजर खाते हैं, इन गाजर लोग बहुत पसंद करते हैं। नाउ गाजर किस उसमें खाई जाती है, गाजर में है क्या? ये विटामिन बी से भरा हुआ है, विटामिन सी से भरा हुआ है, विटामिन ए से भरा हुआ है या विटामिन डी से भरा हुआ है। गाजर में ऐसा क्या भरा हुआ है जो आप इतना इस्तेमाल करते हैं? The correct answer is vitamin A. जो विटामिन ए है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमारी आईज की हेल्थ को ठीक करके रखता है, ये हमारी स्किन की जो हेल्थ है उसको ठीक करके रखता है। जो इम्यूनिटी का सिस्टम है उसके लिए विटामिन ए चाहिए। जो विटामिन ए की डेफिशिएंसी अगर बॉडी में होगी तो the most common manifestation is the night blindness, जो आपको रात में दिखना बंद हो जाता है, जिसे रतौंधी के नाम से भी जाना जाता है। जो नाइट ब्लाइंडनेस है is mainly caused by the deficiency of vitamin A. अगर हम डेवलपिंग कंट्रीज को देखें तो जो बचपन में या बच्चों में जो नाइट ब्लाइंडनेस का सबसे इंपॉर्टेंट कारण है is the deficiency of vitamin A. तो विटामिन ए नाइट ब्लाइंडनेस या रात में जो ना दिखना या रतौंधी के लिए जिम्मेदार होता है। अगर हम विटामिन ई के अदर सोर्सेस को देखें, गाजर के अलावा ये एग्स में होता है, मीट में होता है, फोर्टिफाइड मिल्क में होता है, चीज में होता है, फिश ऑयल में होता है। तो जो भी जो आप फ्रूट एंड वेजिटेबल लेते हैं उनमें जो ब्राइट ऑरेंज येलो कलर आता है वो विटामिन ए के चलते आता है। तो इसलिए विटामिन ए आपको ठीक मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। नाउ हमारी जो बॉडी है उसमें जो बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं वो कंटिन्यूअसली होते रहते हैं। देयर इज ए मिनरल जो ऑलमोस्ट 300 बायोकेमिकल रिएक्शंस के लिए रिक्वायर्ड है। ये मिनरल कौन सा है? ये मिनरल आयरन है, ये मिनरल कॉपर है, ये मैग्नीशियम है या सिलिकॉन है। ये कौन सा ऐसा मिनरल है जो हमारी बॉडी को चाहिए? हमारी बॉडी को मैग्नीशियम चाहिए। ये जो मैग्नीशियम है ये ऑलमोस्ट 300 बायोकेमिकल रिएक्शंस के लिए जिम्मेदार है। जो मैग्नीशियम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। जो नॉर्मल मसल की फंक्शनिंग है, ये नर्व की फंक्शन, फंक्शनिंग है, उसके लिए मैग्नीशियम जिम्मेदार है। जो हमारी हार्ट की रिदम होती है उसको स्टेडी रखने के लिए मैग्नीशियम जिम्मेदार है। जो इम्यूनिटी का सिस्टम है उसको ऑप्टिमाइज करना है तो मैग्नीशियम चाहिए।
जो हमारी बोन्स हैं उनमें कैल्शियम, विटामिन डी के अलावा कोई दूसरा मिनरल रोल प्ले करता है तो वो मैग्नीशियम है। हमारा जो ब्लड शुगर का लेवल है उसको ठीक मेंटेन करने में मैग्नीशियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो जो एनर्जी का मेटाबॉलिज्म है, प्रोटीन की सिंथेसिस है, उसमें मैग्नीशियम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी है तो क्रॉनिक फटीग सिंड्रोम या बहुत ज्यादा थकान या आई मीन इस तरह की tiredness is very very common manifestation. तो अगर हम ध्यान से देखें कि बहुत सारे VITAMINS एंड मिनरल्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी को चाहिए, उनकी जो जानकारी है वो हमें होनी चाहिए ताकि उनका इंटेक ऑप्टिमाइज रहे, ताकि हमारी बॉडी की जो फंक्शनिंग है वो प्रॉपर रहे। अगर VITAMINS के इस एंगल को समझने में ये वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.